Indore के MBBS doctor Shatrughan Panjwani की Corona से मौत हो गई। बताया जा रहा है कि वो लगातार अपने क्लिनिक पर मरीजों का इलाज करते रहे। उनके क्लिनिक पर मरीजों की भारी भीड़ रहती थी। वो रोज 200 से 250 पेशेंट देखते थे। उनके क्लिनिक पर सैफी नगर और गुलजार नगर जैसे मुस्लिम बाहुल्य इलाके के मरीज ज़्यादा पहुंचते थे। आशंका है कि किसी मरीज से उन्हें कोरोना का संक्रमण हुआ। कोरोना से लड़ाई हारे Dr. Shaturghan Panjwani के 3 बेटे हैं। तीनों ऑस्ट्रेलिया में रहकर पढ़ाई कर रही हैं। बेटे अपने पिता को मुखाग्नि नहीं दे पाए। उन्होंने मोबाइल फ़ोन पर वीडियो कॉल के जरिए अपने पिता के अंतिम दर्शन किए और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अपने पिता के अंतिम संस्कार में शामिल हुए। भारत से फ्लाइट बंद होने के कारण बेटे ऑस्ट्रेलिया में भी फंसे हुए हैं। हालांकि वो अपने पिता से लगातार संपर्क में थे। सिंधी समाज से ताल्लुक रखने वाले Dr. Shatrughan Panjwani 1985 में पाकिस्तान से भारत आए थे। उन्होंने पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध से 1983 में MBBS किया था। इंदौर को अपनी कर्मभूमि बनाया और यहाँ प्राइवेट प्रैक्टिस शुरू की। डॉक्टर पंजवानी ने यहाँ रूपराम नगर में क्लिनिक खोला। इसके अलावा वो त्रिवेणी मेडिकल कॉलेज में प्रैक्टिस करते थे। 62 साल के पंजवानी के क्लिनिक पर मरीजों की भीड़ लगी रहती थी। गले में खराश और बुखार होने पर Dr. Shaturghan Panjwani ने 22 मार्च को दूसरे डॉक्टरों से कंसल्ट किया था और अपने आप को क्वारंटाइन कर लिया था। 30 मार्च को तबीयत ज़्यादा बिगड़ी तो उन्होंने फिर डॉक्टरों से कंसल्ट किया। डॉक्टरों के परामर्श के मुताबिक 3 अप्रैल को उन्होंने कोरोना की जांच के लिए अपना सैंपल दिया, जिसमें उनकी पहली रिपोर्ट नेगेटिव आई। इसके बाद 4 अप्रैल को भी जांच कराई गई, जिसमें दूसरी रिपोर्ट भी नेगेटिव आई, लेकिन 5 अप्रैल को उनकी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई। डॉक्टर पंजवानी को पहले गोकुलदास हॉस्पिटल में भर्ती किया गया, जहां से CHL hospital shift कर दिया गया। यहां भी सेहत में सुधार न होने के कारण बुधवार शाम को उन्हें अरबिंदो हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया था, जहां गुरुवार सुबह उनकी मौत हो गई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने डॉक्टर पंजवानी को ट्वीट कर श्रद्धांजलि देते हुए कहा कि दूसरों के अमूल्य जीवन की रक्षा और coronavirus के विरुद्ध युद्ध लड़ते हुए बलिदान हो जाने वाले Dr. Shaturghan Panjwani की आत्मा की शांति के लिए हम सब प्रदेशवासी ईश्वर से करबद्ध प्रार्थना करते हैं। आप जैसे महामानव को कभी भुलाया नहीं जा सकेगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.